Hello everyone, welcome to the Swami Vivekanand Institute. मैं निष्ठा हूँ और जैसा कि आपको पता है हम लोग थियरी और अप्रोचेस की बात कर रहे थे, जिसमें इंटरनेशनल रिलेशन में हमने रियलिज्म को कवर कर लिया था, लिबरलिज्म को कवर कर लिया था, यानी यथार्थवाद, उदारवाद, जो मेन टॉपिक्स जो आपको आईआर से पूछे जाते हैं उसको हमने कवर कर लिया था। जो नेक्स्ट टॉपिक जनरली जिसको बच्चे स्किप करके जाते हैं, बट ये क्वेश्चन आपको एनटीए पूछ देता है एज अ बुक, उसके थिंकर्स, उसको आपको कवर करके जाना है, क्योंकि एनटीए में कोई भी आप क्वेश्चन को प्रोडिक्ट नहीं कर सकते, तो आपको अपनी बेस्ट तैयारी करके जानी है ताकि किसी भी कंडीशन में जो है ना आप उसको सॉल्व कर सके। तो जब भी आप feminism से क्वेश्चन देखोगे तो आपको मैंने बताया था कि लास्ट टाइम कि किस तरह से क्वेश्चन आते हैं। तो जनरली आप देखोगे नारीवाद से रिलेटेड उनके बुक, उनके इंपॉर्टेंट थिंकर्स, बट जब भी हम इंटरनेशनल रिलेशन में feminism की बात करते हैं तो इंटरनेशनल रिलेशन में feminism जो होते हैं उनके क्या की डिबेट्स हैं, यानी कि जो ग्लोबल साउथ की feminism है या फिर ग्लोबल नॉर्थ की feminism है, उनके इशू क्या हैं, उनके मुद्दे क्या हैं, उनका लेकर के आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। कितने तरह के feminism रूट हो रहे हैं, यानी कि आप देखोगे stand point feminism, post colonial feminism, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए, तभी आप क्या कर सकते हो, थियरी पे आपका जो कमांड होगा वो संपूर्ण रूप से हो पाएगा। इसीलिए थियरी को ज़्यादा से ज़्यादा आप फोकस करें, क्योंकि हमने रियलिज्म को बहुत ही अच्छे से कवर किया था और इसमें जितना हो सके जितने पार्ट में हमने वीडियो देने की कोशिश की थी ताकि आप पीवाईक्यू को साथ में आप उस टॉपिक पे अपनी ग्रास्प जो है वो बना सके। रही बात लिबरलिज्म की, उससे भी रिलेटेड हमने कोशिश किया था कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को ध्यान में रख करके टॉपिक को कवर करें। मार्क्सिज्म, स्ट्रक्चरल मार्क्सिज्म, कंस्ट्रक्टिविज्म, इन सारे टॉपिक्स को हमने कवर की थी। तो जो बाकी जो थियरी हैं जैसे कि post colonial theory in international relation, post structuralism theory in international relation, post modernism theory, ये जो थियरी है हालांकि उतने डेप्थ में आपको एनटीए में या सिलेबस में नहीं दे रखा है, बट फिर भी आपको उसको क्लियर करके जाना है ताकि कोई भी जो है तो कोई भी बिंदु जो है वो मिस ना हो। आपको अपने तरफ से पूरी तैयारी करके जानी है इंटरनेशनल रिलेशन में या फिर political science के किसी भी यूनिट में, चाहे आप कंपेरेटिव लो, चाहे आप एडमिनिस्ट्रेटिव लो, चाहे आप पॉलिटिकल थियरी लो या फिर Indian polity. Give your best, ताकि क्योंकि आपके पास अभी दिसंबर तक का टाइम है। चलिए अब हम बात करते हैं feminism की। feminism में हमने लास्ट टाइम डिस्कस कर लिया था कि क्या-क्या चैलेंजेस हैं, क्या-क्या डिबेट्स हैं, क्या-क्या मुद्दे हैं अंतर्राष्ट्रीय विषय में। जनरली जब आप पीवाईक्यू को एनालाइज करोगे तो आपको फेमिनिस्ट थियरी, थिंकर्स, उनके बुक्स, इनसे रिलेटेड नए-नए ऑफशूट्स ये पूछे जाते हैं। बट मैं आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग इसलिए दे रही हूँ तो क्योंकि हमारा फोकस जो है वो आपको समझाने पे है, ना कि आपको रोट लर्निंग पे। ये सब चीज़ें आप एग्ज़ाम के दो दिन या फिर हो सकता है दस दिन पहले भी आप कर सकते हो, बट कोशिश कीजिए कि क्योंकि आपके पास अभी टाइम है तो आप नारीवाद को समझ के चलें, उनके विषय को, उनके जो विवाद हैं उनसे रिलेटेड जो मुद्दे हैं उनको आप समझ के चलो, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय विषय या फिर आप भी जब ugcnet का एग्ज़ाम दोगे, यूजीसी जेआरएफ का एग्ज़ाम दोगे, तो उस पर आपको understanding based question, application based question हो सकता है दो थियरी को एक साथ कोरिलेट करके क्वेश्चन पूछा जाए, तो आपकी पकड़ जो है विषय पे बहुत अच्छी होनी चाहिए। जब हम बात करते हैं ओरिजिन के, उसके बारे में हमने बात किया किस तरह से नारीवाद जो है अंतर्राष्ट्रीय विषय में उसका जन्म होता है और एक आलोचनात्मक थियरी के रूप में, यानी कि जो पहले से स्थित थियरी थी मेन स्ट्रीम थियरी के रूप में को क्रिटिसाइज करते हुए ये जो feminism थियरी है वो अंतर्राष्ट्रीय विषय में अपनी एक स्थान बनाता है। feminism की जब हम बात करें तो हमने ओरिजिन की बात की कि कैसे जो है फेमिनिस्ट जो थिंकर्स हैं उन्होंने कहा कि feminism यानी नारीवाद जो है ये जो है ये डिफरेंट होते हैं। हर नारीवाद जो होते हैं, या फिर हम दलित वुमेन की बात करें या फिर हम ब्लैक्स वुमेन की बात करें, उनकी जो प्रॉब्लम होती है वो वाइट्स वुमेन के प्रॉब्लम से बिल्कुल अलग होती है। तो इनके प्रॉब्लम को अलग अलग तरीके से, यानी कि feminism को सिर्फ एक तरह का feminism ना माना जाए, बल्कि उनके सिचुएटेड अंडरस्टैंडिंग यानी कि उनकी जो कल्चरल हिस्टोरिकल अंडरस्टैंडिंग है उसके हिसाब से उनको समझा जाए। अंतर्राष्ट्रीय विषय में जब आप आगे देखेंगे तो उन्होंने बहुत सारे ऑफशूट्स आपको देखने को मिलेंगे। उसमें eco feminism, post colonial feminism, stand point feminism और भी तरह तरह के ऑफशूट जो है वो समय के साथ साथ डेवलप हो रहे हैं। तो हमें क्या पढ़ना है, उस डिबेट्स को, उनके की आइडियाज़ को समझने समझना है। जब हम आगे बढ़ते हैं, यानी कि जब हम feminism के वेरियस feminism को की बात डिस्कस करते हैं, तो जैसे रियलिज्म में आपने देखा, रियलिज्म के आपने ऑफशूट्स देखे, क्लासिकल रियलिज्म, स्ट्रक्चरल रियलिज्म या फिर नियो क्लासिकल रियलिज्म। तो उसी के साथ साथ आप feminism में देखोगे कि उन्होंने, जैसे आप ग्लोबल साउथ के feminism है ना, उन्होंने एक उनकी जो प्रॉब्लम्स है कास्ट रिलेटेड, दलित feminism, इनकी अलग अलग समस्याएं हैं। तो उन्होंने कहा कि why feminist should be treated as homogeneous, यानी कि सबको एक साथ आप सम्यक तरीके से देख रहे हो, क्योंकि फेमिनिस्ट उनकी समस्याएं अलग है, तो हर जो फीमेल्स है ना उनको आप अलग तरीके से ट्रीट करो। और इसी वजह से जो टर्म आया वो नॉन वेस्टर्न feminism, यानी कि ग्लोबल साउथ की जो फीमेल हैं उनकी समस्याएं अलग हैं और अंतर्राष्ट्रीय विषय में इनके समस्याओं को एक अलग स्थान देना चाहिए।
उदाहरण के तौर पे अफ्रीका की वुमेन या फिर दलित वुमेन, तो इनकी समस्याएं जो है ना, आप देखोगे कि जनरली आप अमेरिका में जाओगे, जिस तरह से ब्लैक का डिस्क्रिमिनेशन होता है उनकी समस्याएं अलग हैं। सिर्फ उसी तरह से दलित वुमेन इंडिया में कास्ट को लेकर के उनकी समस्याएं अलग होती हैं, या फिर आप उनके जंगल के राइट्स को लेकर के, forest rights, they have different issue. आपने चिपको मूवमेंट के बारे में सुना होगा। तो किस तरह से जब कानून आया वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन, तो वुमेन ने चिपको मूवमेंट यानी कि उन्होंने अपने इशू को डिस्क्राइब किया कि since forest is their main source of livelihood, जीवन यापन का केंद्र फॉरेस्ट है, तो उन्होंने चिपको मूवमेंट के रूप में अपने जो है ना प्रदर्शन किया, अपने विरोध को प्रदर्शित किया। उसी तरह से जितने भी फीमेल्स होते हैं उनकी जो प्रॉब्लम्स होती हैं दे आर डिफरेंट। सो उन्होंने कहा कि हमारी आइडेंटिटी जो है, हमारी पहचान है, वो अलग-अलग है, इसीलिए feminism भी एक नहीं होना चाहिए। That should, that should not be homogeneous, यानी कि ये सजातीय नहीं होना चाहिए, ये अलग-अलग भी होना चाहिए, feminism के डिफरेंट ऑफशूट्स होने चाहिए। उसके बाद हमने बात की थी थर्ड जेंडर की, और सिंथिया इनलॉय ने, सिंथिया इनलॉय ने क्वेर थ्योरी यानी थर्ड जेंडर को भी feminism के दायरे में माना। अब हम बात करते हैं नॉन वेस्टर्न feminism को थोड़ी सी गहराई में। एक जो टर्म्स आता है, एक कोट्स आता है चंद्रा तलपड़े मोहंती का, sisterhood can not be assumed to be the basis of gender. यानी कि जब हम वाइट वुमेन कहते हैं कि all world women problem is same, तो उन्होंने कहा कि ये जो आप बहन चारा आप दिखा रहे हो feminism को लेकर के, वो जो है ना वो जेंडर का बेसिस नहीं है। बेसिस ये है, it must be force on the concrete historical and political practice analysis. यानी कि आप जो है फेम, अगर आप बात कर रहे हो एशिया के फीमेल की बात कर रहे हो, आप बात कर रहे हो अफ्रीका के फीमेल की बात कर रहे हो, और आप बात कर रहे हो अमेरिका के फीमेल की बात कर रहे हो, so look into the history, उनके इतिहास को देखिए, क्योंकि अगर आप इनको एशिया, अफ्रीका और अमेरिका के फीमेल को एक तरीके से ट्रीट करोगे तो हो सकता है आप क्या कर रहे हो, डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हो, क्योंकि आप सबको एक ही तरह से देख रहे हो। उनकी हिस्ट्री को देखो, वो किस तरीके से डिस्क्रिमिनेटेड हुई, उनका इतिहास क्या है, पार्टीशन इस किस वो स्तर से गुजरी हैं, उस तरीके से उस उनके समस्याओं को ट्रीट करना चाहिए। तो चंद्रा मोहंती तलपड़ी ने एक बुक लिखा जाता, जनरली ये एग्जाम में आपको मैच ऑफ द फॉलोइंग में पूछा जाएगा, feminism विदाउट बॉर्डर, ये उनकी फेमस बुक है। उसी तरह से आप देखो एक जो टर्म आया आता है वो है अंडर वेस्टर्नाइज, यानी कि हम ऐसा मानते हैं कि जो नारीवाद है या फिर feminism है ये वेस्ट का कॉन्सेप्ट है, पश्चिम का कॉन्सेप्ट है। इस पे उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है।
जो गैर पश्चिमी देश यानी कि जो एशिया है उसमें भी जो नारीवाद, यहाँ पे भी जो थिंकर्स हैं उन्होंने क्या किया, अपने तरीके से नारीवाद को प्रमोट किया। तो उन्होंने एक कॉन्सेप्ट दिया feminism in non western society. Why we see feminism only with the western eye, यानी कि पश्चिमी के नज़रिए से हम हमेशा नारीवाद को क्यों देखते हैं। हमें गैर पश्चिमी नारीवाद को भी समझना चाहिए कि किस तरीके से, आपने देखा होगा सावित्री बाई फुले, आपने एग्जाम्पल सुना होगा रानी लक्ष्मीबाई, और आपने रानी चिन्नम्मा का नाम सुना होगा। So why we generally consider the western feminist thinker as a root of the feminism. क्यों ना हम झांसी की रानी की बात करते हैं, क्यों नहीं हम रानी चिन्नम्मा की बात करते हैं, अहिल्याबाई जैसे बहुत सारे स्वतंत्रता सेनानी, these all are should be consider under the feminism. Savitribai Phule, बहुत सारी, Pandita Ramabai, so these are also a part of the feminism. और उन्होंने बात की feminism not a western concept, it should be grounded in the non western country. Post colonial feminism भी पार्टीशन से रिलेटेड यानी कॉलोनिस्ट सोसाइटी से रिलेटेड, जब इंडिया जो था या फिर कॉलोनीज, उनकी समस्याओं को लेकर के उस टाइम की महिलाओं की क्या समस्या थी उनसे जुड़े मुद्दों को जिक्र करते हैं, उनके बारे में बात करते हैं। तो उन्होंने कहा कि जिस तरह से आप देखते हो ना कि आप क्या करते हो, आप औपनिवेशिक, अब औपनिवेशिक जनरली हम लोग कहते हैं कि एक कंट्री है, बट ज़रूरी नहीं है, ये जो है ये औपनिवेशिकतावाद यानी कि कॉलोनिज्म का एक जो है ना ब्रॉड अंडरस्टैंडिंग है, बट जनरली हम लोग कॉलोनिज्म का मतलब ये नहीं होता है। कॉलोनीज हो सकता है कि आपकी माइंडसेट भी जो है ना वो कॉलोनाइज्ड हो, ब्रिटिश के अंडर हो, यानी कि आपकी जो मानसिकता है, आपकी सोच है वो भी क्या है, संकीर्ण है। तो उन्होंने कहा कि हमें अपने, हमें खुद को क्या करना है, वो जो सोच है उससे हमें खुद को आज़ाद करनी है। यानी कि जो आप अंतर्राष्ट्रीय विषय देखते हो, अंतर्राष्ट्रीय विषय के जितने भी मुद्दे हैं वो आप देखते हो, these are influenced of the western society, यानी कि इसमें पश्चिमी जो समस्याएं हैं उनका जोर है। और हमें क्या करना है, अंतर्राष्ट्रीय विषय को डीकोलोनाइज करना है, यानी कि उनके इन्फ्लुएंस को कम करना है। यानी कि कैसे कम करना है, अब ऐसा नहीं है कि हम उनको क्या करेंगे, आप उनको पढ़ना बंद कर दोगे। आपको क्या लेना है, नॉन वेस्टर्न गैर पश्चिमी देश देश के जो समस्याएं हैं उनको भी क्या करना है, फोकस करना है, केंद्रित करना है। तो इस तरीके से उन्होंने बात की कि आपको क्या करना है, डीकोलोनाइज करना है माइंड्स को, विषय को, अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं को।
तो ये जो है ना मेन मुद्दा है पोस्ट कॉलोनियल feminism का, पोस्ट कॉलोनियल feminism का और पोस्ट कॉलोनियल से जुड़े जितने भी नारीवाद से रिलेटेड जो भी विचारक है उन्होंने इनके चिंतनों पे अपनी जो है ना पुष्टि की कि हमें इस तरीके से अंतर्राष्ट्रीय विषय में महिलाओं या फिर जितने भी अल्पसंख्यक हैं उनके समस्याओं को लाना है। अब ये ज़रूरी नहीं है कि ये जो अल्पसंख्यक सिर्फ महिलाएं ही हो, ये थर्ड जेंडर भी हो सकते हैं, या छोटे बच्चे भी हो सकते हैं, या फिर जितने भी माइनॉरिटी जिनको अंतर्राष्ट्रीय विषय में पहले जो है ना केंद्र में रख करके नहीं पढ़ा गया। जब इतनी बातें समझ में आ गई तो आते हैं हम नेक्स्ट स्लाइड में। नेक्स्ट स्लाइड में जब आप पढ़ोगे तो नए थिंकर आते हैं, वो है स्टैंड पॉइंट feminism. इससे रिलेटेड क्वेश्चन एनटीए बार बार पूछता है। स्टैंड, स्टैंड पॉइंट feminism वो बताते हैं कि हमें नारीवाद की जब भी बात करते हैं तो हमें क्या करना चाहिए, मुद्दा क्या है, यानी कि हर देश का अपनी एक समस्याएं हैं और उन समस्याओं को देख करके हमें क्या करना चाहिए, नारीवाद को, उनके समस्याओं को समझना चाहिए। उदाहरण के स्वरूप समझ लें कि मान लीजिए कि हम इंडिया में feminism की स्टडी कर रहे हैं, इंडिया की प्रॉब्लम्स क्या है, caste system of course, partition, यहाँ की हिस्ट्री। तो जब भी हम बात करते हैं यहाँ के नारीवाद की, तो इन चीज़ों को आप स्किप करके अगर आप नारीवाद को पढ़ोगे तो आपको चीज़ें समझ में नहीं आएगी। तो हमें क्या करना चाहिए, हमें उस कंट्री के पर्टिकुलर इशू, उनके पर्टिकुलर मुद्दे को समझना चाहिए, तभी हम क्या कर सकते हैं, उसकी जानकारी ले सकते हैं। और उन्होंने जोर दिया सिचुएटेड नॉलेज, यानी कि ज्ञान को स्थिति, यानी कि स्थिति उस जगह की जितनी भी प्रॉब्लम्स है उसको हमें क्या करना चाहिए, उस पर हमें जोर देना चाहिए। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि जब हम नॉन वेस्टर्न feminism की बात करेंगे तो उनमें हमें कॉन्सेप्ट देखने को मिलता है सती सिस्टम, जहाँ पे क्या होता है वुमेन को जनरली, यानी फिर औरत को जनरली हम लोग कहते हैं मदर, एक माँ कैसी होनी चाहिए, एक माँ जो होती है त्याग की मूर्ति या फिर करुणा की मूर्ति, इस तरीके से हम वुमेन की रोल को मानते हैं, ऐसी होनी चाहिए। बट उन्होंने कहा कि ये जो रोल है, ये जो कैरेक्टरिस्टिक है, ये जो चरित्र है, जब हम वुमेन के साथ जोड़ देते हैं और उसे कहते हैं ऐसी होनी चाहिए, तो हम क्या कर रहे हैं, हम जो है ना इसको, ये क्या है, आप उनकी नॉलेज, आप उनकी क्षमता को डिस्क्रिमिनेट कर रहे हो। आपको क्या करना चाहिए, क्योंकि वुमेन जो होती है ना, वुमेन का एक रूप और भी होता है वीरांगना, ठीक है। यहाँ पे भी उन्होंने कहा कि ये जो आप जो देखते हो ना, जैसे भारत माता का कॉन्सेप्ट, भारत माता को जनरली हम लोग कहते हैं। तो ये इस तरीके से सैक्रिफाइस यानी कि नेशन को एक फीमेल की तरह पे रिप्रेजेंट करना, आप किसी राष्ट्र को भारत माता के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर रहे हो। तो उन्होंने कहा, बहुत सारे feminism ने इस पे जोड़ दिया कि हम इस तरीके से जो फिगर है यानी कि कंट्री को, यानी कि अगर आपने देश की अगर ये कर दी तो आपने क्या कर दी, भारत माता की, देश की निंदा की, मतलब कि आपने माता की जो है ना इज्जत पे ये कर दिया, सवाल उठा दिया। तो इस तरीके से आप क्या करते हो, आप जो है ना हिंसा को और भी भड़काते हो, और इससे क्या होता है, आप फीमेल को एक ऑब्जेक्टिव की तरफ ट्रीट करते हो। तो उन्होंने कहा कि इस तरीके से जो आप रोल दिखाते हो फीमेल का कंट्री से रिलेट करके, या फीमेल का रोल एज ए करुणा, एज ए त्याग, एज ए सेक्रीफाइस। आपने पद्मावत मूवी देखी होगी, ठीक है, पद्मावत मूवी में आपने देखा होगा कि कैसे पहले वुमेन जो थी ना, आस्था अलग बात है, बट यहाँ पे आप जब देखोगे ना, जब feminism की बात करते हैं, नारीवाद की बात करते हैं, तो वहाँ पे जनरली जो फीमेल होती हैं उनको एक सैक्रिफाइस, त्याग की मूर्ति के रूप में दिखाया जाता है। और वुमेन की जब ये चरित्र जब उन पे हावी कर दी जाती है कि एक वुमेन को ऐसी ही होनी चाहिए, तो ये जो है ना, ये अंतर्राष्ट्रीय विषय में एक प्रॉब्लम क्रिएट कर, कर दिया जाता है, और जो बाकी जो वुमेन है वो सब वैसी भी होनी चाहिए। तो इस तरह के जो मुद्दे हैं ना, इस पे नारीवाद जो है ना कटाक्ष करती हैं कि ऐसा जो है ना, ऐसा जो सोच है वुमेन के प्रति, ये जो है ना ऐसा हमें, ये सही नहीं है। तो इस तरीके से जो चीज़ें हैं ना फीमेल्स को लेकर के, किसी पर्टिकुलर कैरेक्टरिस्टिक को लेकर के, चाहे आप देखो मेल को लेकर के, जब हम मेल को जनरली ब्रेव या फिर उनको क्राई नहीं करना है या फिर उनको हर कंडीशन में स्ट्रांग रहना है, तो जब किसी कैरेक्टर को, किसी चरित्र को किसी जेंडर से हम जोड़ देते हैं तो फिर क्या होता है, आप ना उन पे इसेंशलाइज कर देते हो, और उससे क्या होता है, there is a chance to get a violent characteristic. तो इस पे उन्होंने कहा है कि इस तरह के चरित्र को किसी जेंडर से, क्योंकि आप क्या कर रहे हो, आप समाज से, आप समाज किसी जेंडर को सामाजिक मीनिंग दे रहे हो, और जेंडर तो यही होता है, जेंडर का मतलब होता है कि आप, जेंडर एक सोशल लोडेड टर्म है जिसका मतलब आप समाज से लेते हो, ठीक है। तो उस पर उन्होंने feminism ने कहा कि ये जो है ना, ये कंस्ट्रक्टेड मीनिंग है, यानी कि ये जो आइडिया है वो कंस्ट्रक्टेड मीनिंग है, और इससे क्या होता है, there is a chances to get violence. उदाहरण के रूप में आप जब चंद्रा मोहंती तड़पड़े की आर्टिकल्स पढ़ोगे तो उन्होंने बताया कि किस तरीके से, या फिर आप पिटी करके एक बुक, अ, किस तरीके से वुमेन की जो चरित्र है उन पे जो है ना, अगर मान लीजिए कि आपने देखा पार्टीशन में, पार्टीशन में क्या होता है कि जनरली वुमेन, बहुत सारी वुमेन जो होती हैं, they jumped in the well, अपनी इज्जत को रक्षा करने के लिए वो कुएं में कूद जाती है। और इसका इसी की वजह से ना यहाँ पे वुमेन जो है ना, बहुत सारी वुमेन को पार्टीशन में रेप कर दिया गया, बहुत सारी, चाहे वो हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, क्योंकि ऐसा माना गया कि अगर वुमेन जो है ना, women is consider as the symbol of nation, यानी वुमेन जो है वो नेशन को रिप्रेजेंट करती है। अगर आप वुमेन को एक मटेरियल की तरह ट्रीट करते हो तो उससे क्या होता है, देयर इज अ चांसेस कि वुमेन जो है ना बहुत ज़्यादा क्या होंगी, उस पर आपने आपने देखा उस पर बहुत ज़्यादा वल्नरेबल होंगी, क्योंकि अगर आप जो है ना वुमेन को अगर ये कर लेते हो, कंट्रोल कर देते हो, इसका मतलब कि आप नेशन पे कंट्रोल करते हो। तो इस तरीके से वुमेन को कैरेक्टरिस्टिक, वुमेन के चरित्र को मटेरियल की तरह ट्रीट करना, ये जो है ना ये प्रॉब्लमेटिक है। उदाहरण के तौर पे मान लीजिए कि जब ये सब जब चीज़ें हो गई तो नारीवाद ने इस पे क्वेश्चन किया, और जिसकी वजह से अभी आप देखोगे कि जितनी भी वुमेन है, जितनी भी वुमेन है कि एक रिसर्च है और रिसर्च पेपर है बाकायदा, आई थिंक सबा महमूद, उसके बाद आपने सबा महमूद ने उन, उसने लिखा कि कैसे पार्टीशन में वुमेन जो है एक कंट्री से दूसरे कंट्री तक पिटी करके, एक उनका पार्टीशन एंड पिटी करके ऐसा कोई आ, पेपर है जिनमें उन्होंने बताया कैसे जो विमेन जो पार्टीशन के दौरान दूसरे कंट्रीज चली गई, इंडिया पाकिस्तान के पार्टीशन के दौरान, तो वुमेन अब कैसे सर्वाइव कर रही है। फिर उसके बाद आपने आ, और भी बहुत सारे आर्टिकल्स हैं जिसमें उन बताया गया है किस तरीके से जब गवर्नमेंट को ये रियलाइज़ हुआ कि जो पार्टीशन के दौरान जो वुमेन है वो बहुत ज़्यादा वल्नरेबल है, तो उन्होंने घर वापसी का ऑप्शन दिया कि जो वुमेन पाकिस्तान में चली गई, हिंदू वुमेन या फिर मुस्लिम वुमेन जो इंडिया में चली गई है, उनको अब घर वापस बुलाया जाए। और लेकिन जो उन्होंने कहा कि ये जो पॉलिसी बनाया गया ये मेल ने बनाया, और इसी की वजह से ये पॉलिसी जो है ना उतना सक्सेसफुल नहीं रहा। सक्सेसफुल इसलिए नहीं रहा क्योंकि देयर इज़ अ कंडीशन, वहाँ पे कंडीशन रखी गई कि अगर मान लीजिए कि पार्टीशन में लौटते वक्त अगर कोई महिला गर्भवती हो गई तो उनकी जो बच्चे हैं उनको वो वहीं पे छोड़ना पड़ेगा। तो ये जो कंडीशन है वुमेन को लेकर के सेंसिटिव नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो पॉलिसी मेकिंग कौन कर रहा है, it's made by a male. और इसी को फीमेल ने कहा कि that should be, women should be kept in the power so that there should be a decision which in the favour of the women. Women के फेवर में कुछ डिसीजन बनाए गए, बनाए जाएंगे। और इसी के वजह से ना वुमेन ने कहा कि जब आप non western, non western female की बात करते हो तो उनके समस्याओं को, उनके इतिहास को समझना बहुत ज़रूरी है। और इसी के वजह से आप देखोगे ना इंडिया पाकिस्तान जैसे, क्योंकि फीमेल्स को ना फीमेल्स को एज अ मटेरियल पार्टीशन के टाइम पे बहुत सारे रेप हुए और वहाँ पे फीमेल को एक मटेरियल, एक ऑब्जेक्टिव के रूप में देखा गया और female is considered as war bodies. There are various rape happened and it's because maybe, और इसी को ना आप देखो ना फीमेल ने रेज किया है कि नॉन वेस्टर्न फीमेल की जो समस्याएँ हैं वो वेस्टर्न फीमेल की समस्याओं से अलग है। और जब आप सिस्टरहुड का कॉन्सेप्ट लाते हो तो आप जो है ना क्या करते हो, समस्याओं को सेम करने की कोशिश कर देते हो जो कि होना नहीं चाहिए। आगे जब हम बात करते हैं तो इसका एक उदाहरण आप एक मूवी देखोगे, खामोश पानी। खामोश पानी द परफेक्ट एग्जाम्पल जिसमें आपको बताया गया कि किस तरीके से जो वुमेन है, यानी कि जो वुमेन पार्टीशन के दौरान एक कंट्री से इंडिया की वुमेन, सी जे सिख वुमेन जो कि अभी पाकिस्तान में रह रही है, Kiran Kher is the star actress, और ये दिखाता है कि कैसे जो है ना सिख वुमेन जा कर के वहाँ पे अपनी जीवन यापन करती हैं और जब उनको घर आने की ऑप्शन रहता है तो वो नहीं आना चाहती हैं, क्योंकि एक्चुअली क्या होता है ना कि जब आप एक कंट्री में रहते हो तो उनको और लगता है कि अगर हम घर वहाँ आएँगे भी ना तो there is a less chances to get accepted, acceptance होने के उनके चांसेस बहुत कम रहते हैं, तो इसी वजह से ना वो घर आना नहीं चाहती हैं। तो ये मूवी एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है जो आपको दिखाएगा किस तरीके से जो वुमेन है पार्टीशन के दौरान अपनी किस तरीके से वुमेन ने सफ़र किया है, ठीक है। और भी बहुत सारे नॉवेल्स हैं, आप खामोश पानी देख लो और या फिर आप, आप वो वाली मूवी देख लीजिए, क्या बोलते हैं, Pinjar, Pinjar movie. These are the perfect example कि किस तरीके से वुमेन जो होती है ना पार्टीशन डिस्क्रिमिनेशन में सबसे ज़्यादा वल्नरेबल होती है और उन पे ज़्यादा they are very vulnerable because of these patriarchal norms. Women in the fundamentalist and conservative society, जिसमें अगर मान लीजिए कि जहाँ पे धर्म और जाति या फिर कम्युनिज्म को लेकर के अगर दंगे होते हैं तो वुमेन जो होती है ना दे आर मोर वल्नरेबल, और इससे रिलेटेड बहुत सारे मूवी है और इसमें आपको दिखाया गया है। पार्टीशन में वुमेन को बाउंड्री मार्कर माना जाता है, यानी आपने वुमेन को जीत लिया थ्रू द रेप और कुछ भी, तो आप समझो ना कि आपने उस कंट्री को क्या कर दिया, नीचा दिखा दिया। और इसी वजह से ना देयर इज़ अ, क्योंकि वुमेन की बॉडी को ना एक, एक सम्मान का प्रतीक माना जाता है, ठीक है, और इसी वजह से वुमेन वॉर में दे आर मोर वल्नरेबल, ठीक है, और मेल को कंसिडर किया जाता है कि they are always there to protect the women. तो ये जो रोल है ना, there is a question mark on the identity of women, ठीक है। खामोश पानी, अगर आपको टाइम मिले तो आप प्लीज़ इस मूवी को देखना, आपको समझ में आएगा कि what happened to the women during the partition. All right, now let's come to the next concept, next debate. Generally जब आप एनडीए में बैठोगे तो एक, एक जो क्वेश्चन पूछा जाता है इको feminism, इकोनॉमिक, ठीक है, इकोनॉमिक फेमिनिस्ट, यानी जिन्होंने पॉलिटिकल और फेम, feminism इकोनॉमिक्स को जोड़ना, जोड़ने की कोशिश की थी। इको पॉलिटिकल feminism, उसमें सुसान स्ट्रेंज का नाम जो होता है ना वो जनरली पूछा जाता है। और उन्होंने एक टर्म दिया था, उन्होंने बुक लिखी थी कैसीनो कैपिटलिज्म, ठीक है। और इसमें भी आपसे हो सकता है एनटीए पूछ दे कैसीनो कैपिटलिज्म किसने लिखा, so Susan Strange. So please keep in mind when you deal with that. Now अब जब बात हुई feminism की, इस तरीके से सोच आने लगी तो आप इसका इम्पैक्ट ज़रूर देखोगे। इसी की वजह से आप देखो कि there is a feminist foreign policy. मैंने ये जो डेटा जो लिया है वो डेवलपमेंट पॉलिसी डॉट ऑर्ग से लिया है, फॉरेन पॉलिसी से लिया है। आपको अगर डेप्थ में देना जानना होगा इसके बारे में तो you can refer to this link. Actually जब ये feminism मूवमेंट आया तो बहुत सारे कंट्री थे ना, उन्होंने क्या किया, feminism को ध्यान में रख के फेमिनिस्ट के प्रॉब्लम्स हैं जैसे कि उनकी राइट्स, उनकी जो है ना प्रेजेंटेशन इन डिसीजन मेकिंग, उनसे रिलेटेड जितने भी आई मीन उनके नीड्स को लेकर के डिसीजन में उनको क्या किया जाए, इंक्लूड किया गया। और उसी वजह से ना देयर मेनी कंट्रीज उन्होंने फेमिनिस्ट फॉरेन पॉलिसी को अडॉप्ट करना शुरू कर दिया। उसमें से जो पहला कंट्री था जो जिन्होंने इनिशिएट किया वो था स्वीडन, जिन्होंने 2014 में फर्स्ट फेमिनिस्ट फॉरेन पॉलिसी को लॉन्च किया। 2017 में कनाडा ने लॉन्च किया, ठीक है, असिस्टेंट फॉरेन पॉलिसी। 2018 में यूके ने डिसाइड किया कि they are going to foreign the, follow the foreign, feminist foreign policy. 2019 में मैक्सिको, फ्रांस, लग्जमबर्ग एंड 2023 में दो हज़ार, सॉरी, 2020 में मैक्सिको। तो हो सकता है आपसे क्वेश्चन ये पूछ दे कि who is the first and who is the latest country that, uh, that now start following the feminist foreign policy. इस तरह के क्वेश्चन मुझे याद है कि लास्ट टाइम एनटी ने पूछा था कि recently which country has announce to follow the foreign feminist foreign policy. तो इन सब चीज़ों को आप ध्यान में रखेंगे क्योंकि ये जो है ना these are the very good example कि कैसे जो है ना नारीवाद ने आज के समाज में ना चेंजेस की। दूसरा जो चेंज आप देखने को मिलेंगे है वुमेन का participation in the field work, ठीक है, चाहे आप यूएन पीस कीपिंग मिशन में देखिए तो आई थिंक इंडिया और Bangladesh is the, uh, that country जिन्होंने फीमेल को सबसे ज़्यादा जो है ना, uh, पीस कीपिंग में मिशन में भेजा है। तो इस तरह से आप एनालाइज कर सकते हो कि व्हाट वाज द, क्योंकि पहले क्या सोचती कि females are just for the desk work, but now you can see that the how the women are taking the participation in the peace keeping mission, ठीक है, यूएन लेवल पे। तो इस तरीके से वुमेन को अब अब आप देखिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे शामिल करने की कोशिश की जा रही है, बट फिर भी ये कोशिश जो है ना उस स्तर पे नहीं है जिस तरह से डिमांड हो रही है। तो ये जो है ना feminism से रिलेटेड अंतर्राष्ट्रीय विषय पे हम इन समस्याओं को पढ़ते हैं और समझते हैं, और इस तरह से इनकी कोशिश रहती है कि हम किस तरीके से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो फीमेल हैं, जो माइनॉरिटीज़ हैं, थर्ड जेंडर हैं या फिर मेन जिन जिनकी वॉइस को नहीं सुना जाता उनको क्या करें, ज़्यादा से ज़्यादा इंक्लूसिव बनाने की कोशिश की जाए। Now let's come to the PYQ। आखिर इसमें किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं? जनरली इसमें बहुत कम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, but but let's have a book. जैसे आपको बुक से रिलेटेड कि किन्होंने बुक लिखा gender and international relation, gender in international relation, Ann Tickner, Cynthia Enloe, Arundhati Roy, Hillary Clinton. Just try to get the answer. हमने इसके बारे में पहले भी डिस्कस कर लिया था। ऑफकोर्स मॉर्गेनथाउ वाला तो आपको पता ही होगा कि मॉर्गेनथाउ को सेक्स प्रिंसिपल को क्रिटिसाइज करने वाली जो फेमिनिस्ट थिंकर थी वो थी एन टिकनर, इसके बारे में आपको पता होगा। But gender in international relation ये बुक जो है आपको जनरली एन टिकनर से देखने को मिलता है, ठीक है। अच्छा, एक बात generally we confuse between Ann Tickner and Cynthia Enloe because international relation में ये जो दो थिंकर्स हैं दे आर वेरी प्रोमिनेंट, बहुत इंपॉर्टेंट थिंकर हैं। तो आप देखिएगा कि जो एन टिकनर की बुक है gender in world politics, famous journals उन्होंने लिखा you you just don't understand, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इन्होंने मॉर्गेनथाउ के सिक्स प्रिंसिपल को क्रिटिसाइज किया, यू कैन इमेजिन। और जो दूसरी थिंकर है जो आई थिंक बहुत ही मतलब इंटरेस्टिंग थिंकर्स है, जो जब भी आप नारीवाद पढ़ोगे तो you will refer Cynthia Enloe. इनकी जो थियरी है ना इस वजह से इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जितने भी थियरी दी है वो मूवीज़ ऐसे सिनेमा मीडिया से रिलेटेड है, तो इनकी कोई भी थियरी ऐसी नहीं है कि जो कि आप मूवी से रेफर नहीं कर सकते हैं। दैट्स वाई ये जो थियरी है ना बहुत ही इंटरेस्टिंग होती है। इनकी जो बुक है वो है banana beach and bee the curious feminist. ये जनरली पूछा जाता है कि बनाना, अभी तो एक रिसेंट क्वेश्चन आ गया था कि बनाना बीच एंड बी किसने लिखा, तो आपको पता होना चाहिए these are written by the Enloe, ठीक है। और most of the I R theory international relation, चाहे क्वेर थियरी हो गया या फिर जितने भी थ्योरी हैं, these are related to film. So that's why these this thinker is very important and interesting to read the international relation. तो ये थी कुछ नारीवाद से रिलेटेड कुछ मुद्दे जिनको हमें समझना है। जब भी आप थियरी पढ़ें तो आप इन चीज़ों को उनके उनसे रिलेटेड, अब इतना गहराई में क्वेश्चन पूछता नहीं है एनटीए, बट मैंने आपको इस वजह से इसके बारे में बताया क्योंकि आप जो है ना अंतर्राष्ट्रीय विषय की जो गहराई है उसको समझें, किस तरीके से हम नारीवाद को अंतर्राष्ट्रीय विषय में समझते हैं, पढ़ते हैं। तो इसमें बहुत सारे डिबेट्स हैं, बहुत सारे इशू हैं। हालांकि हो सकता है मैंने कोशिश किया है कि जितना हो सके मैं उस स्तर पे पढ़ा सकूं जिस स्तर पे अंतर्राष्ट्रीय में होता है, बट फिर भी आपको लगता है कि आपको बेलिस में जैसे स्टैंडर्ड बुक को रेफर कर सकते हैं, तो एक बार फिर फिर से आप गो थ्रू कर सकते हैं, जिससे आपको अच्छी अंडरस्टैंडिंग मिल जाए feminism की। ठीक है, जब आने वाले क्लास में हम जो है ना पोस्ट मॉडर्निज्म, पोस्ट कॉलोनियलिज्म जैसे थियरी की बात करेंगे और इसके बाद जो हमारी जो अप्रोचेस की क्लास होगी वो ख़त्म हो जाएगी और हम इंटरनेशनल रिलेशन के नेक्स्ट यूनिट पे आएंगे। So buckle up and stay with us, keep revising and try to solve as much as you can solve the PYQ. All the best guys.